गिट्टी खदान पुलिस थाना अंतर्गत एक दिल दहला देने वाली घटना आगे आई है, जहां देखभाल करने नियुक्त की गई नौकरानी ने नौ महीने के शिशु से मारपीट की है, जिसके चलते आरोपी महिला पर बाल सुरक्षा देखभाल और संरक्षण अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया है।
दरअसल गिट्टी खदान पुलिस थाने की हद में नौकरानी द्वारा नौ माह के शिशु की पिटाई किए जाने की घटना सामने आई है। इस मामले में पुलिस ने अमरावती निवासी बाईस वर्षीय अंकिता नामक युवती के खिलाफ मामला दर्ज किया है। गौरतलब है कि छत्तीस वर्षीय शिकायतकर्ता महिला के पति का नर्सिंग स्कूल है। उसे नौ माह का बेटा और आठ साल की बेटी है। बच्चों की देखभाल के लिए अंकिता और सोनाली नामक युवतियों को रखा गया था, जिसमें प्रतीत हुआ कि अंकिता आठ माह के शिशु की हमेशा पिटाई करती थी। उसी बीच पच्चीस अप्रैल की दोपहर तीन बजे उसने महिला के बेटे को चाटा मारा। इसका पता चलने पर महिला ने अंकिता को काम से निकाल दिया। साथ ही महिला ने दूसरी कर्मचारी सोनाली से पूछताछ की। उसने बताया कि शिशु के दोपहर को सोने पर रात में जागकर परेशान करने की वजह से अंकिता द्वारा पिटाई की जाने लगी, जिसके चलते महिला ने गिट्टी खदान थाने में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने बालकों की देखभाल और संरक्षण अधिनियमन के तहत मामला दर्ज कर जांच की आरंभ की है, जिसकी जानकारी दी वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक विनोद कालेकर ने।
सर, एक सदन फैमिली थी, उनका बच्चा दस दस महीने का बच्चा है। उसको संभालने के लिए हस्बैंड और वाइफ दोनों उनके काम में बिजी रहते थे और थोड़ा उनके पास एक और एक लड़की थी, इसलिए वो बच्चा संभालने के लिए उन्होंने एक नौकरानी रखी थी। अंकिता नाम की नौकरानी थी, उसके साथ और एक नौकरानी थी सोनाली नाम की। तो जो अंकिता नाम की जो लेडी थी, जो वो बच्चा संभालने के लिए रखी थी और उसके कब्जे में बच्चा बहुत टाइम तक रहता था, वो बच्चा रात में न सोए इसलिए उसको मारती थी। ये जो आ, मेरे आ, पुलिस स्टेशन में जो कंप्लेंट है, पच्चीस तारीख को दोपहर तीन बजे उनको वो जो बेडरूम में थी उनको उनके बच्चे की रोने की आवाज़ आई, इसलिए वो दौड़ के वहाँ पर चले गई। तब उनके उनके ध्यान में आया और उन्होंने देखा कि आ, ये मेरे सी आर का जो आरोपी है, लेडी आरोपी है, वो बच्चे को मार रही है। उसके बारे में उसको पूछा तो वो उसने इनकार किया, मैंने नहीं मारा। लेकिन उसने जो उसके साथ जो काम करती थी दूसरी नौकरानी, उसको उसके पास पूछताछ किया तो उसको जानकारी मिली कि वो बच्चा रात में न सोए इसीलिए वो बच्चे को मारती थी और उसको चिमटी निकालती थी। उन्होंने जो कंप्लेंट दी वो कंप्लेंट के आधार पर जुवेनाइल एक्ट पचहत्तर के तहत मैंने जो अपराध दाखिल किया है और उसका इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। लगभग छः महीने तक, छः महीने से वहाँ पर काम करती थी और उसका फैमिली बैकग्राउंड आ, उसकी शादी हुई है, उसको भी एक छोटा बच्चा है जिसकी उम्र तीन साल तक है, लेकिन अभी उसके कुटुंबी कलह की वजह से वो उसके हस्बैंड से अलग रहती है।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरे की रिपोर्ट।